corona संक्रमण की तीन लहरों से दुनिया भर में मची तबाही के बाद लोगों ने कुछ राहत की सांस ली ही थी कि अब एक बार फिर से corona के नए सब वेरिएंट ने डराना शुरू कर दिया है। इस नए सब वेरिएंट JN1 के अब तक 40 देशों में केसेस सामने आ चुके हैं। भारत में फिलहाल कोविड संक्रमण के 2300 से ज्यादा एक्टिव मामले हैं। corona के इस नए सब वेरिएंट JN1 के बारे में ये खास बात है कि इसका सबसे पहला केस अगस्त में लग्जमबर्ग में पाया गया। इसके बाद ये धीरे-धीरे 36 से 40 देशों में फैलता चला गया। WHO ने इसे वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट कहा है। कोविड के चलते बीते दो हफ्तों में देश के अंदर 16 मौतें हो चुकी हैं। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि इन लोगों को पहले से कई गंभीर बीमारियां थीं, यानी ये लोग कोमॉर्बिडिटीज से पीड़ित थे। हाल ही में 15 दिसंबर को बेंगलुरु के एक निजी अस्पताल में एक व्यक्ति की corona संक्रमण से मृत्यु हुई थी। वो भी दूसरी कई बीमारियों से पीड़ित था। इस रोगी का सैंपल इकट्ठा कर जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेज दिया गया था। भारत में बीते दिन corona संक्रमण के 614 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जो 21 मई के बाद के सबसे ज्यादा हैं। बुधवार को अपडेट किए गए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के एक्टिव केस बढ़कर 2311 हो चुके हैं। 24 घंटों के दौरान केरल में तीन लोगों की मौत हो चुकी है, जिसके बाद देश में कोविड के मरने वालों की संख्या पाँच लाख तैंतीस हजार हो चुकी है। अब तक भारत में corona के 4.50 करोड़ केस सामने आ चुके हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने JN1 strain के बारे में बताया है कि जांच में सामने आया है कि दूसरे वेरिएंट की तुलना में ये अधिक आसानी से फैलता है। Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health के एक वायरोलॉजिस्ट एंड्रयू पेकोज ने कहा है कि JN1 अधिक जोखिम पैदा नहीं करता है। JN1 को पहले इसके मूल वंश BA.2.86 के हिस्से के रूप में वर्गीकृत किया गया था, लेकिन WHO ने अब इसे अलग प्रकार के तौर पर वर्गीकृत किया है। वहीं WHO ने यह भी कहा है कि मौजूदा वैक्सीनेशन JN1 और कोविड 19 वायरस के दूसरे वेरिएंट से होने वाली गंभीर बीमारी और मौत की रोकथाम जारी रखेंगे। तो corona के इन बढ़ते मामलों के विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.